हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का फिर से Competition Community में स्वागत करता हूं। हम लोग बाल विकास, बाल मनोविज्ञान पर चर्चा कर रहे थे और उसी में हम लोगों ने शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था पर चर्चा किया था। आज कुछ बाल मनोवैज्ञानिकों को देखते हैं कि उन्होंने बाल विकास के से संबंधित क्या-क्या सिद्धांत दिए हैं। उसी क्रम में सबसे इंपॉर्टेंट आते हैं आपके जीन पियाजे। जीन पियाजे ने क्या दिया है, बाल विकास की अवस्थाओं को चार भागों में बांटा है और अच्छे से समझाया है कि कैसे बालक का विकास होता है और किस प्रकार से होता है। उन्होंने मुख्य रूप से संज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक और मानसिक विकास जो है उस बालक का कैसे होता है उस पर जोर दिया, यानी उसका दिमाग कैसे खुलता है, दिमाग कैसे बढ़ता है और वो कैसे विकास करता है, उसका शारीरिक विकास वगैरह नहीं, मानसिक विकास, संज्ञानात्मक यानी ज्ञानात्मक यानी ज्ञान से कैसे सोचता है, इस पर बल दिया है और इसी को हम लोग को आज देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि उन्होंने कैसे समझाया कि बालक का संज्ञानात्मक या मानसिक विकास कैसे होता है, तो उसको हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले जीन पियाजे का सिद्धांत है। ये क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आते ही हैं, आए भी होंगे जब आप सॉल्व कर रहे होंगे सॉल्व वगैरह तो आपने देखा होगा। तो ये जो विकास की अवस्था है इसको देखते हैं। तो सबसे पहले जीन पियाजे कहते हैं कि बाल जो बालक का जो बताया अवस्था है ये कितने प्रकार की होती है, चार प्रकार की होती है। ये जीन पियाजे ये स्विट्जरलैंड के चिकित्सक थे, तो इन्होंने अध्ययन किया और बताया कि चार अवस्थाएं, कौन कौन सी अवस्था है। तो पहला संज्ञानात्मक संवेदी गामक अवस्था है, समझिए क्या है संवेदी गामक अवस्था है। तो मोटर स्टेज है जन्म से लेकर दो वर्ष तक। देखिए चार अवस्थाएं बताई, जीरो से दो यानी जन्म से दो, उसके बाद दो से आपका सात, सात से हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह और ग्यारह से लेकर पंद्रह सोलह, ठीक है। तो ये आपका ये वाला है संवेदी गामक अवस्था पहला, जन्म से लेकर दो साल तक। दूसरा आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से सात साल, उसके बाद पूर्व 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 के बाद मूर्त संक्रियात्मक या संक्रियात्मक बस बोल दो, सात से लेकर ग्यारह, और ग्यारह के बाद जो आएगा पूरा कौन सा हो जाएगा, औपचारिक आपका संवेगात्मक विकास आ जाएगा। तो चलिए डिटेल करते हैं इन चार अवस्थाओं से। पहली जो अवस्था है वो कौन सी है, संवेदी गामक अवस्था। तो इसको देख लेते हैं। देखिए संवेदी गामक अवस्था, संवेदी गामक अवस्था को मोटर डेवलपमेंट स्टेज के नाम से भी जाना जाता है। और संवेदना, देखिए संवेदना कहता कहने का मतलब है इंद्रिय जनित, इंद्रियों से जो काम करता है। इंद्रिया कहने का मतलब है जैसे नाक, नाक, हाँ, नाक हो गया, मुंह हो गया, कान हो गया, त्वचा हो गया, ये हमारी इंद्रियां हैं, ठीक है। इंद्रियां क्या हो जाएंगी, जैसे हो गया नाक, फिर क्या हो जाएगा कान, फिर हो गया त्वचा, त्वचा, फिर हो गया आँख, ठीक, उसके बाद मुंह, ठीक है। ये हमारी पांच इंद्रियां होती हैं। तो पांच ये इंद्रिया, इंद्रियों के माध्यम से होने वाली क्रिया संज्ञा आपका आपका क्या कहलाएंगी, तो आपका संवेदी गामक कहलाएंगी या फिर इंद्रिय जनित आपका अवस्था कहलाएंगी। तो ये इंद्रिय जनित अवस्था या फिर गामक अवस्था, देखो बच्चों द्वारा किए जाने वाले छोटे छोटे कार्य किससे किए करेंगे तुम लोग, अपने इंद्रियों के माध्यम से करेंगे, त्वचा के माध्यम से, मुंह, कुछ भी कर देखते होगे छोटे जो बच्चे होते हैं जो जन्म से दो साल, कुछ भी पाएंगे तो मुँह में डाल लेंगे, ठीक है। उनको ये फर्क नहीं पड़ता कि वो कीड़ा है, मकोड़ा है, कि चॉकलेट है, कि सांप क्या है, वो सीधा मुंह में डाल लेंगे, ठीक है। तो इंद्रिय जनित अवस्था कहेंगे, प्रारंभिक जो अवस्था होती है इंद्रियों के माध्यम से होती है।
और इंद्रिया मतलब गामक है, गामक कहने का मतलब है इंद्रिय जनित, इंद्रिय जनित अवस्था को ही हम लोग क्या बोलते हैं, मोटर डेवलपमेंट स्टेज कहते हैं। ये कब से कब तक चालू होती है, तो जन्म से लेकर दो साल तक का जो बच्चा होता है इस स्टेज में होता है, उसकी मानसिक विकास इस तरह से होती है। मानसिक विकास को प्रेजेंट करने के लिए वो अपनी इंद्रियों का प्रयोग करता है, अपनी गामक अवस्था का प्रयोग करता है, ठीक है। तो देखिए संवेदी, संवेदी, संवेदी मतलब संवेदी समझ, इंद्रियों का प्रयोग करता है, वही लिखा है। गामक क्रिया ने शरीर के द्वारा की जाने वाली क्रिया है गामक क्रिया कहलाती है। गामक क्रिया जो शरीर के माध्यम, इंद्रियों के माध्यम से जो क्रिया की जाती है उसको गामक क्रिया कहते हैं, इसको समझना है। उसके देखिए कैसे करेगा, तो किसी चीज़ को पकड़ लेगा, खेलने का कुछ ज, ज, कुछ जन्मजात होती है, कुछ अर्जित होती है। देखो पकड़ने का कुछ अपने जन्म से लेकर आएगा, ठीक है, और कुछ अर्जित करेगा उसको, ठीक है, जैसे सुनने उनने वाला चीज़ें हैं उसको अर्जित किया जाता है, और उसके अलावा जो सूंघने वाला चीज़ें हैं उसको अर्जित करेगा, बाकी जो चीज़ें हैं जन्मजात उसको मिली है। तो ये आपका गामा स्कीमा, इसी में आप कहा है पियाजे जी ने, स्कीमा क्या होता है, मस्तिष्क से जुड़ी हुई घटनाएं, शरीर द्वारा की जाने वाली क्रिया, प्रकाश के प्रति जो सचेत हो, जैसे प्रकाश पड़ा तो उसकी आंखें बंद हो जाएंगी, तो ये गामक अवस्था इंद्रियों के माध्यम से अपना रिप्रेजेंटेशन कर रहा है अपने, अपने दिमाग का, मानसिक विकास का, तो आंखें, आंखें क्या हो जाएंगी, प्रकाश पे बंद हो जाएंगी, ठीक है। तो याद रखिएगा ये आपका क्या है, स्कीमा कहलाता है। और सुनकर, बोलकर, सीखकर, बोलकर, जो उसे कुछ बोलना है तो चिल्लाएगा, रोएगा, ठीक है, आंखों से आंसू आएंगे, हाँ, मुस्कुराएगा, तो जो त्वचा के लेवल पे करेगा वही गामक अवस्था कहलाती है, या इंद्रिय जनित अवस्था कहलाती है। ये जीरो से लेकर दो साल तक की अवस्था गामक अवस्था, इंद्रिय जनित अवस्था या संवेदी गामक अवस्था के नाम से जानते हैं। क्या नाम से जानते हैं एक और, संवेदी, संवेदी यानी संवेदनाओं के माध्यम से, और गामक, गामक मतलब क्रिया, शारीरिक क्रिया, तो संवेदनाओं के माध्यम से, ये गामक क्रिया के माध्यम से अपना भावों का, विचारों का व्यक्त करता है, ये संवेदी गामक अवस्था है। पहली अवस्था जीरो से दो यानी जन्म से दो वर्ष जीन पियाजे का। दूसरी अवस्था देखिए, इसके बाद दूसरी अवस्था है दो से सात वर्ष, क्या बोलते हैं, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी प्री ऑपरेशनल स्टेज। दो से लेकर सात साल की जो अवस्था है इसको बोलते हैं प्री ऑपरेशनल स्टेज, यानी पूर्व संक्रिया, संक्रिया से पहले आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए पूर्व, पूर्व अंतः प्रक, अच्छा प्रकाल विधि क्या होती है, देखो प्रज्ञाल विधि होती है, ज्ञान का विकास यहाँ से चालू होता है, ठीक है, ज्ञान उसका, ज्ञान इंद्रिया खुलने लगे, ज्ञान का विकास। तो ज्ञान का विकास याद रखिएगा, ज्ञान का विकास किसमें चालू होगा, तो पूर्व अंतः प्रज्ञ, प्रज्ञ काल कहते हैं। पूर्व, पूर्व अंतः प्रज्ञ काल कहने का मतलब है यहीं से उसका ज्ञान चालू हो जाएगा, थोड़ी थोड़ी इसको समझ आने लगेगी। कब से चालू होगा, तो दो से लेकर सात साल, जब शैशवावस्था में रहता है बच्चा तो थोड़ा थोड़ा उसका ज्ञान इंद्रियां खुलने लगेंगी। याद रखिएगा पूर्व संक्रिया, संक्रिया से पहले इस अवस्था में बालक पड़ोसी के बच्चों के साथ खेलना चालू कर देता है, ठीक है, छोटी छोटी क्रिया करने चालू कर देगा, जैसे क्या करेगा, प्रतीक का, शब्द चिन्हों का प्रयोग करेगा, ठीक है, बताएगा, ठीक है, मामा पापा, ठीक है, कुछ भी आपका इंडिकेशन करेगा, इशारा करेगा, वही होगा आपका होगा प्रतीक चिन्हों का। प्रतिमा, प्रतीकात्मक खेल खेलेगा, पड़ोसी के साथ खेलना चालू कर देगा। सही अनुपात का अंतर नहीं कर पाता अभी भी इस अवस्था में जो बालक है उसको एग्जैक्ट नहीं पता, जो चीज़ें बड़ी दिखेंगी उसको वही चीज़ें भारी लगेंगी, अनुपात उसको क्लियर मेजरमेंट उसको नहीं आता है अभी तक। रुई देख ले या फिर आपका अब बहुत बड़ा, बहुत सारा रुई देख ले और छोटा सा आपका एक केजी का बाट देख ले, उसको रुई ही बड़ा लगेगा, अनुपात वो नहीं कर पाएगा, क्लियर नहीं कर पाएगा। जो बड़ा है वो क्या है, बड़ा है, ठीक है, बड़ा है वही भारी है, ऐसा हो जाएगा उसके साथ। तो याद रखिएगा सही चित्र नहीं बना पाता है, ठीक है, विलोमता का गुण पाया जाता है, यानी थोड़ा अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, और सजीवता के लक्षण दिखे लगेंगे, लगने लगेंगे। कहने का मतलब है सजीव मतलब जो जीवन के जो लक्षण होते हैं, जो मनुष्यों में होते हैं, उभार आता है, ठीक है, जो अब जैसे जैसे खाना लगी, भूख लगा तो बोलने लगेगा, ठीक है, प्यास लगी तो प्यास के लिए आपका सूचित करेगा, दुख लगेगा तो रोएगा, ऐसे सजीवता के लक्षण उसको दिखने लगेंगे। तो याद रखिएगा ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था है दो से लेकर सात तक, ठीक है। सात से लेकर जो अगला चरण है, तीसरा तीसरा चरण है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, सात से लेकर ग्यारह तक आपका ट्रेंजिबल ऑपरेशनल स्टेज है, सात से लेकर ग्यारह, जीन पियाजे का तीसरा स्टेज। इसमें पूर्व से हो जाएगा क्या, मूर्त संक्रियात्मक। देखिए एक चीज होता है मूर्त, अभी समझ लीजिए, अभी और आगे काम आएगा। एक होता है अमूर्त, ठीक। मूर्त कहने का मतलब है मूर्ति, मूर्ति मतलब जो दिख रहा है, अमूर्त कहने का मतलब है जो दिख नहीं रहा है। यानी मैंने आपसे कहा हाथी, तो हाथी का चित्र आपके दिमाग में बना, ये अमूर्त चिंतन हो गया, ठीक है। और हाथी सामने दिख रहा है तो ये कैसा हो गया, मूर्त। तो जो बच्चा है ना मूर्त चिंतन करने लगता है, ठीक है। तो याद रखिएगा मूर्त चिंतन की अवस्था सात से लेकर ग्यारह ट्रेंजिबल ऑपरेशन स्टेज कहलाएगी। यही सही सही अनुपात, देखो पहले सही अनुपात नहीं कर पाता था, सही अनुपात करने लगेगा, तार्किक चिंतन करने लगता है, ठीक है, उसको लॉजिकल रीचिंग थोड़ा थोड़ा डेवलप होने लगेगा, अनुपात सही कर लेगा। हाँ, उसको पता चल गया कि कौन सा भारी है, बड़ा देखकर भारी और हल्का नहीं बताएगा, वो आप वेट देख के बता सकता है कि कौन बड़ा है, कौन भारी है, कौन नहीं है, ठीक है। इसके साथ साथ देखिए क्रम आकार भ्रम, जैसे जैसे आपका अनु आपका जैसे ये हो गया आपका डिसेंडिंग ऑर्डर, जो असेंडिंग ऑर्डर होता है ना आपका, घटते क्रम बढ़ते क्रम, इसका अंतर वो स्पष्ट कर लेगा कि हाँ बढ़ते क्रम कौन सा है, घटते क्रम कौन सा है, ज़्यादा कौन सा है, कम कौन सा है, ये वो कर लेगा। आरोही अवरोही क्रम में जमाना सीख जाएगा। तो ये आपका कौन सा है, तीसरा स्टेज है मूर्त संक्रियात्मक, मूर्त चिंतन करने लगेगा, ठीक है। कैसा चिंतन करेगा, मूर्त। और आखिरी वाला जो है सात से ग्यारह के बाद ग्यारह से लेकर पंद्रह तक, उसमें अमूर्त चिंतन करेगा। कैसा करेगा, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहलाते हैं, एब्स्ट्रैक्ट या फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज कहलाते हैं। मूर्त अमूर्त अभी बताया, मूर्त मतलब जो दिखा है, है ना, और अमूर्त मतलब न दिखने वाला, न दिखने वाला। तो अब हम उसको सिखाएंगे, बताएंगे, तो वो क्या करेगा, अपने दिमाग में ही चिंतन कर लेगा। अब उसको ना घोड़े का, हाथी का, बिल्ली का, एप्पल का चित्र दिखाना नहीं पड़ेगा, वो अब समझ जाएगा, जब बोला जाएगा तो वो अंडरस्टूड हो जाएगा कि हाँ ये ऐसे होता है। तो अमूर्त चिंतन की अवस्था या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रिया करता है, औपचारिक कार्य करता है, ये कौन से होगा, ग्यारह से लेकर पंद्रह तक का काल है, ठीक। इसमें क्या होगा, अमूर्त चिंतन करेगा, निर्णय लेगा, शक्ति लेगा, लॉजिकल रीजनिंग का प्रयोग करेगा, ठीक है, तर्क करेगा, बुद्धि का विकास होगा, ये अवस्था है। अंकों का प्रयोग करेगा, समस्या का समाधान करेगा, कार्य और कारण में प्रभाव, कार्य क्यों किया जा रहा है, ये मैं क्यों कर रहा हूं, ठीक है, तो कार्य और कारण में वो स्पष्ट अंतर करना सीख जाएगा। और सर्वाधिक महत्व इसमें देखो, एक चीज देखना, ये जो जीन पियाजे जी हैं, इस चारों चारों जो आपने संज्ञानात्मक विकास की अवस्था देखी, इस चारों में उन्होंने वातावरण को सबसे ज्यादा बल दिया है। यानी जो बच्चा है किससे सीखता है, वातावरण से सीखता है, थोड़ा सा इसको याद रखिएगा।
जीन पियाजे के अनुसार जो बच्चे का संज्ञानात्मक विकास या मानसिक विकास होता है वो किससे होता है, तो वातावरण का इस पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ता है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये चार अवस्थाएं हैं, आपको थोड़ा सा याद रखना है। इसके अलावा और और साइंटिस्ट लोग हैं, ठीक है, ठीक, और कौन है, तो देखो एक जेरोम ब्रूनर, ठीक है, इन्होंने भी संज्ञानात्मक विकास का यानी बच्चों का मानसिक विकास कैसे होता है उसका भी उन्होंने बताया, उन्होंने चरण दिए, उन्होंने भी इस पे अध्ययन किया और बताया कि नहीं चार नहीं होता है, ठीक है, तीन होगा, तीन, ठीक है, चार नहीं होगा, कितना होगा, तीन। तो तीन चरण बताए बच्चों के आपका संज्ञानात्मक या मानसिक विकास के तीन चरण उन्होंने बताए। कौन कौन से बताए, तो देखो सबसे पहले देखिए इनके ये क्या संज्ञानात्मक विकास की स्मृति स्मरण चिंतन के तर्क से बुद्धि करता है। इन्होंने बुद्धि पर बोल दिया, शिक्षा में बोल, याद रखिएगा इन्होंने संज्ञानात्मक विकास को किसको किस पर बल दिया है, शिक्षा पर बल दिया है, जबकि आपका पियाजे जी किस पर बल देते हैं, तो वातावरण पर बल देते हैं, ठीक। या देखिए जीन पियाजे के संशोधित रूप है, सर्वाधिक महत्व किसको देते हैं, तो शिक्षा को देते हैं, ठीक है। जीन पियाजे ने चार बताया, इन्होंने तीन बताया, उसको संशोधित कर दिया, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। कौन कौन से तीन है इसको थोड़ा सा देखें। देखिए पहला देखिए चरण कौन से है, पहला है क्रिया निर्माण विधि, क्रियात्मक विधि या निर्माण विधि या इनएक्टिव स्टेज कहते हैं। वही है पहला वाला जो स्टेज था, पहला वाला स्टेज जैसा था संवेगी गामक अवस्था या आपका इंद्रिय जनित अवस्था, वैसे ही है, इंद्रियों के माध्यम से करता था, इनएक्टिव रहता था, ना बोल पाता है ना कुछ कर पा रहा है, ठीक है, हाउ माऊ आऊ माऊ ऐसे कर रहा है, तो ये कौन सा होगा, इनएक्टिव स्टेज होगा, या निर्माण विधि बोल दो उसको, या कैसा बोल दो क्रियात्मक विधि, क्रिया कर रहा है, ठीक है, सोचना उसका डेवलप नहीं होता, जो कर रहा है वो क्रियात्मक हो गया। उसके बाद क्रिया निर्माण विधि, क्रिया निर्माण विधि ये पहली विधि होगी, वही आपका कब से कब से होगी, तो जन्म से लेकर दो वर्ष तक का जो काल है वो क्या कहलाएगी, क्रिया निर्माण विधि। शारीरिक और गामक क्रिया करता है, चलना दौड़ना हाथ पैर चलाना, इससे ज्यादा और कुछ नहीं कर पाएगा, ना सोच पाएगा, ना लॉजिकल लगा पाएगा, ना रीजनिंग कर पाएगा, कुछ नहीं करेगा, बस हंसेगा चलेगा दौड़ेगा भागेगा, यही काम है, ठीक है। उसके बाद देखिए वातावरण के प्रति प्रतिक्रिया करता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं करता, ना ज्ञान होता है, ना बुद्धि होता है, ना भाषा होता है, उसके पास कुछ नहीं होता है। ये पहला है इनएक्टिव स्टेज, ठीक है, इसलिए इसको निर्माण विधि या क्रिया निर्माण विधि के नाम से जाना जाता है। जन्म से दो साल, वही वाला जीन पियाजे वाला। उसके बाद देखिए दूसरा प्रतिमा आधारित या छायात्मक या प्रतिबिंबात्मक, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, छायात्मक या प्रतिबिंबात्मक अवस्था रिफ्लेक्टिव स्टेज कहते हैं। कब से चालू होगा, दो से लेकर सात तक, ये भी आपका जीन पियाजे जैसा ही है, दो से लेकर सात तक चलाएगा। कैसा आएगा, अब उसके दिमाग में छाया बनेगी, प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। जब आप जब से ये देखिए सात साल का जो है मतलब थोड़ा बहुत प्राइमरी वाली जाने लगा है, ठीक, तो जब आप चित्र दिखाएंगे तो धीरे धीरे उसको छाया बनने लगेगी। समाज में देखेगा, गैया को देखेगा, गैया का चित्र देखेगा तो गैया की छाया बनने लगेगी। तो छायात्मक अवस्था है। बालक सूचनाएं आपका संप्रत्यय के मानसिक प्रतिबिंब के आधार पर प्राप्त करता है। संप्रत्यय अपने दिमाग में क्या होता है, सबका चित्र बनाते जाता है और उन चित्रों को याद करते जाता है, ठीक है। याद रखिएगा भाषा का महत्व होता है, भाषा इसी काल में धीरे धीरे बच्चा सीखता है। और क्या बोला है, इसमें चलन की गति होती है और ध्वनि होता है, ध्वनि के प्रति ध्वनि का महत्व होता है। भाषा सीखेगा तो ध्वनि का महत्व होगा ही, ठीक है। व्याकरण भी इसमें सीखना है। तो याद रखिएगा ये आपकी दो अवस्था है, क्रिया क्रिया निर्माण विधि और प्रतिमा आधारित छायात्मक विधि या प्रति आपका प्रतिबिंबात्मक अवस्था, यानी छायात्मक अवस्था कौन सी है, तो याद रखिएगा दूसरा वाला स्टेज है, जैसे पियाजे का था।
उसके तीसरा और चौथा, पियाजे का तीसरा और चौथा को मिलाकर इन्होंने एक स्टेज बना दिया, तीसरा वाला, ठीक है। संकेतनात्मक या चिन्हात्मक आधारित अवस्था या सिंबॉलिक स्टेज इन्होंने कहा। ये जीन पियाजे के थर्ड और फोर्थ दोनों को मिलाकर उन्होंने बना दिया है। तो देखो कब से चलेगा, सात से लेकर पंद्रह या सोलह तक, ठीक है, याद रखिएगा सात से लेकर, उनका सात से ग्यारह गया था ना, उसी को प्लस करके सात से लेकर सीधा सोलह कर दिया, पंद्रह कर दिए, ठीक है। जीन पियाजे के तीन और चार को मिलाकर मानसिक विकास संकेत चिन्ह के आधारित होता है, जैसा उन्होंने बताया था उसमें देखिए, इसमें भी क्या कर, अमूर्त चिंतन करेगा, लॉजिक लगाएगा, बुद्धि का यूज करेगा, ठीक है, आपका समस्या समाधान करेगा, कार्य और कारण में अंतर कर लेगा, ये सारी चीजें उसके तीसरे में हो गई, संकेतात्मक या चिन्ह आधारित अवस्था या सिंबॉलिक स्टेज कहलाएगा। थोड़ा सा अंतर देख लें आपका जीन पियाजे और आपका ब्रूनर में। तो देखिए सबसे पहले इनकी कितनी अवस्थाएं हैं, चार, इनकी कितनी अवस्था है तो तीन, ठीक है। इसके बाद देखिए इनका कौन सा वातावरण को सर्वाधिक महत्व दिया है, इन्होंने शिक्षा को दिया है, ठीक। इसमें देखिए ना व्यक्ति वातावरण का अंतःक्रिया करके सीखता है, और इसमें क्या है, शिक्षा जो है, शिक्षा के माध्यम से वो सीखता है, जो बालक होता है शिक्षा के माध्यम से क्या होगा, संज्ञानात्मक विकास करता है। तो ये बेसिक अंतर है तीन और चार का, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। एक और अवस्था देख लीजिए, एक और साइंटिस्ट है, उनकी भी अवस्था है, लॉरेंस कोलनबर्ग का नैतिकता का सिद्धांत। ये जो कोलनबर्ग है ना, इन्होंने भी सिद्धांत दिया है कि नैतिकता के आधार पर उन्होंने तीन भागों में बांटा है, ठीक है। देखिए पहली बात तो ये उन्होंने बच्चों, छोटे लड़का लोग पे नहीं किया है, दस से लेकर सोलह साल के बच्चों पर अध्ययन किया और तीन स्टेज दिया, एक नैतिक विकास के तीन स्तर दिए और सात अवस्थाएं दी। पहला जो, जो विकास है पूर्व परंपरागत, उसके बाद परंपरागत और उसके बाद होता है परम, आपका उत्तर परंपरागत। तो तीन अवस्थाएं, पूर्व परंपरागत दस से लेकर बारह, उसके बाद आपका परंपरागत बारह से चौदह और चौदह से लेकर सोलह तक कौन होगा, उत्तर परंपरागत। ये तीन याद रखिएगा, सात चरण को भी छोड़ दिए, सात अवस्था छोड़ दिए, तीन चरण याद रखिएगा। किसका है नैतिकता का सिद्धांत, पहली बात तो किसने दिया है नैतिकता का सिद्धांत, किसने दिया, कोलबर्ग ने दिया है, ओके। नैतिकता के सिद्धांत कोलबर्ग ने दिया है। कितने से कितने तक के साल तक के बच्चों का अध्ययन किया, तो दस से लेकर सोलह साल, दस से बारह, बारह से चौदह, चौदह से सोलह। आपका परंपरागत याद कीजिएगा, परंपरागत के ऊपर पूर्व परंपरागत, परंपरागत के नीचे उत्तर परंपरागत, ठीक है। तो ये तीन अवस्थाएं आपको याद रखनी है। उसके बाद देखो, देखिए ये हमारा जो अधिगम के जो सिद्धांत थे, ठीक है, उसमें आपको सॉरी आपका जो <clears throat> संज्ञानात्मक विकास था बाल, बालकों का, वो हमारा खत्म हो गया। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक बचता है, थोड़ा सा उसको समझे। अधिगम जो अधिगम जो विधियां होती है ना, उसको थोड़ा सा देखना है, शिक्षण की विधियां, ठीक है। तो शिक्षण की जो विधियां है जिसमें हम लोग सीखते हैं, तो शिक्षा की कौन कौन सी विधियां होती हैं उसको थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। तो शिक्षण विधियों में सबसे इंपॉर्टेंट है देखो आपका आगमन विधि। आप लोगों ने बहुत सुना होगा, सब पेडागॉजी में भी सारे सेक्शन में आगमन विधि आगमन विधि बोलते हैं। आगमन विधि मतलब इंडक्टिव मेथड। इसके जनक देखो आगमन और निगमन, निगमन दोनों के जनक है अरस्तु है, एरिस्टोटल है। तो ये एक पहला पॉइंट याद रखिएगा। आगमन विधि जो है इसका क्या नाम है, तो इंडक्टिव मेथड है। इसमें क्या होता है, तो पहले उदाहरण बताया जाता है, ठीक है। जैसे शिक्षण विधियां जैसे आप पढ़ाने जाएंगे तो आप बच्चों को कैसे सिखाएंगे, ये है। तो सबसे पहला या, या तो आप आगमन विधि प्रयोग करेंगे या तो निगमन करेंगे। तो आगमन विधि में करेंगे क्या, तो सबसे पहले आप जब जाएंगे तो आप बच्चों को उदाहरण देंगे कि देखो बेटा ऐसे ऐसे है। जैसे आप मान लीजिए आपने उदाहरण दिया कि सीता और गीता के पास पांच चॉकलेट है, तीन उसने उसको दे दिया, तीन फलाना को दे दिया, तो कितना बचा, आपने एग्जाम्पल बताया, ठीक है, और एग्जाम्पल बता दिया, बच्चे ने सब प्रयोग कर लिया, उसके बाद फिर आप उसका फॉर्मूला बताएंगे। तो एग्जाम्पल से रूल की ओर जाता है, ठीक है, नियम की ओर। आपने पहले फल वल बता दिया, चॉकलेट बता दी, इतना देने के बाद कितना चॉकलेट बचा बचा बच्चों, ऐसे करके तो बचाए बच्चे। तो फिर आपने जोड़ने का जो सिस्टम है वो बताया कि ऐसे ऐसे जोड़ते हैं, ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं, है ना, घटाने का सिस्टम ऐसे ही आपने एग्जाम्पल देके बताया, ठीक। तो याद रखिएगा ये जो ये जो विधि है, इस विधि को बोलते हैं आगमन विधि। आगमन विधि में सबसे पहले एग्जाम्पल बताया जाता है, फिर उसके बाद रूल पे आते हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद देखिए कैसे करेंगे, ये एक वैज्ञानिक विधि है। कैसी विधि है? वैज्ञानिक। वैज्ञानिक कहने का मतलब है साइंटिफिक मेथड है। ये चाइल्ड सेंटर होती है। चाइल्ड सेंटर मतलब ये आपका छात्र केंद्रित होती है, छात्रों को अच्छी लगती है, छात्र इसमें समझते हैं, जुड़ते हैं, ठीक है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये कैसी है, छात्र इसके करके सीखने पर बल देती है। पहले आपको ने बताया, ठीक है, उसके बाद बच्चों को करवाया, ठीक। तो ये करके सीखने पे इस विधि का देखिए छात्र से बताया, ये स्थूल से सूक्ष्म की ओर चलती है। स्थूल से कहाँ चलेगी? सूक्ष्म की ओर, ठीक है, याद रखिएगा स्थूल से सूक्ष्म चलती है। एग्जाम्पल से यानी उदाहरण से कहाँ चलेगी तो रूल की ओर चलेगी। स्थूल से सूक्ष्म मतलब बड़े से छोटे की ओर जाएगी, ठीक है, बड़े से मतलब एग्जाम्पल आपने बड़ा दिया ना और छोटा सा कंसेप्ट बता दिया, ठीक है, जोड़ने का। तो याद रखिएगा स्थूल से सूक्ष्म यानी बड़े से छोटे की ओर कौन सी विधि चलती है, तो आगमन विधि चलती है। साथ साथ मूर्त से अमूर्त की ओर चलती है। ये मतलब ये क्या हुआ, मूर्त से अमूर्त। यही पॉइंट को थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगे, जस्ट निगमन विधि में उल्टा हो जाएगा। मूर्त से अमूर्त कहने का मतलब है, मूर्त मतलब पहले दिखा दिया आपने कि ये चॉकलेट है, चार चॉकलेट लिए, बांट दिए, और उसके बाद आपने जोड़ने का कंसेप्ट समझा, वो अमूर्त है ना, उसको दिमाग में कैलकुलेशन करना है। तो जो दिख रहा है उससे क्या है, और न दिखने वाला चीज बताया है, देख देख सकते हैं, उसके बाद न दिखने वाला। तो याद रखिए मूर्त से अमूर्त चिंतन, साथ साथ स्थूल से सूक्ष्म की ओर, और साथ साथ उदाहरण से रूल की ओर। ये सारी विधि कैसी है, आगमन विधि है, देने वाले कौन है, अरस्तु है। इसको थोड़ा याद रखना है, ठीक है। सूत्र रचना, जैसे आपने फॉर्मूला बनाना है तो आपने फॉर्मूला सबसे पहले बनाना है तो डरना नहीं है, ठीक है। क्या करना है, उदाहरण बताना है, उदाहरण बता दिए, फिर जोड़ने का कंसेप्ट बता दिए। तो ये उदाहरण ये उदाहरण के माध्यम से रूल बनवाती है। तो आपका नियम बनाने के लिए ये सूत्र रचना के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है, ठीक है। प्रश्नों को हल करने के लिए भी उपयोगी है, कमजोर बच्चे अच्छे से सीख जाते हैं इसको। तो याद रखिएगा आगमन विधि बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना फैक्ट आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद जस्ट इसका उल्टा है निगमन विधि। निगमन विधि भी देने वाले कौन है, अगर देखिए बच्चों को पढ़ाना है तो दो तरीके हैं, या तो आगमन विधि बताइए, ठीक है, छोटे बच्चे में बहुत काम आता है, बड़ों बच्चों के लिए निगमन विधि सही रहता है, ठीक है, क्योंकि बच्चे फिर सीख जाते हैं, जान जाते हैं, तो बार बार एग्जाम्पल नहीं देना पड़ता, सीधा फॉर्मूले पे आ जाओ, ठीक है। तो आगमन विधि याद रखिएगा छोटे बच्चों के लिए, प्राइमरी स्कूल के छोटे बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है। कौन सा विधि है, कौन सा विधि है? तो आपका आपका आगमन विधि। आगमन विधि के बाद जस्ट आपका निगमन विधि आएगा, जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा। निगमन विधि भी देने वाले कौन है? अरस्तु ही है। इसमें क्या किया जाता है? तो पहले नियम बताएंगे, पहले ए प्लस बी का होल स्क्वायर बता दिए, उसके बाद फिर आपका एग्जाम्पल कराते रहते करते हैं। जब आप सिक्स सेवन एट में जाएंगे तो यही सब होता है। पहले बता दिए ए प्लस बी का whole square is equal to इतना इतना इतना, उसके बाद आप बनाइए इसको क्वेश्चन को, है ना। तो पहले नियम बताएंगे और नियम बताने के बाद फिर क्या करेंगे, उदाहरण देंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा एग्जाम्पल से रूल वो उल्टा है, ये रूल टू एग्जाम्पल है, ठीक। इसमें क्या होगा, रूल टू एग्जाम्पल चलेंगे। यह विधि देख शिक्षण केंद्रीय होती है, टीचर सेंटर्ड होती है, यानी टीचर इसमें सेंटर में रहता है, टीचर बताता है कि ये रूल है, इसको ऐसे पढ़ लो, ठीक है। थोड़ा सा ये क्या होता है, रटने पे बल देती है। ये ये सूक्ष्म से स्थूल की ओर, उसमें क्या बताया था उसका उल्टा, सूक्ष्म से स्थूल, सूक्ष्म से स्थूल की ओर चलती है पहला। दूसरा और कैसे चलेगी, तो अमूर्त से, अमूर्त से मूर्त की ओर चलेगी, ओके। उसके बाद देखिए, और ये और कैसी है, तो आपका यह नियम जो है अभी चल रही है और रटने पर बल देती है, थोड़ा सा याद रखिएगा। बड़े क्लास में ठीक है, ठीक है, मगर छोटी क्लास में ये काम नहीं आती है, ये आपको दिक्कत पैदा करेगी, बच्चों की अधिगम में प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। तो याद रखिएगा ये भी एक विधि होती है, बड़े क्लासों में बहुत उपयोगी होती है। तो इसको याद रखिएगा, नियम नियम विधि, इसमें पहले नियम बताते हैं फिर एग्जाम्पल बताएंगे, ठीक है। ये कैसी होती है, तो सूक्ष्म से स्थूल की ओर चलेगी, ठीक है। उसके बाद देखिए अमूर्त से कहाँ जाएगी, तो मूर्त की ओर जाएगी, ठीक है। उसमें कैसा था, मूर्त से हम लोग लेके जा रहे थे अमूर्त में, ठीक है। जैसे मान लीजिए इसमें क्या बताया, पहले आप अमूर्त मतलब जो नहीं, आपका जो दिख नहीं रहा है, आपने फॉर्मूला बता दिया, फिर आपने क्या किया, आपने मूर्त की ओर का दिखाने वाला चीज लेके गए, ठीक। तो याद रखिएगा ये थोड़ा सा उल्टा होता है, आगमन का जस्ट उल्टा, आगमन पढ़ लेंगे ना तो निगमन छोड़ भी देंगे तो आपको उल्टा उल्टा करना है उसका, ओके। और दोनों को जो, जो देने वाले कौन है, अरस्तु ही है, ठीक। इसके बाद देखिए और एक विधियां है, उसके बाद एक विधि है प्रोजेक्ट विधि। प्रोजेक्ट मतलब बच्चों से प्रोजेक्ट बनवाएंगे, बच्चे उसमें एक्टिव रहेंगे, बच्चे एक्टिव रहेंगे तो खुद करके सीखेंगे, यही सब चीजें हैं। देखो तो सबसे पहला प्रोजेक्ट विधि के जनक कौन है, तो याद रखिएगा किल प्रैक्टिस आ चुका है प्रश्न। प्रोजेक्ट विधि के जन्मदाता कौन है, किल प्रैक्टिस, ओके। उसका देखिए यह विधि क्या है, अनुभव केंद्रित होती है, बच्चे प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उनको अनुभव आता है, अनुभव आता है तो सीखते हैं। तो अनुभव केंद्रित कैसी है, तो अनुभव केंद्रित कौन सी है, कौन सी है, प्रोजेक्ट विधि है, ठीक है। उसे बच्चे के इसमें समाजीकरण का विशेष बल दिया जाता है, सोशलाइजेशन होता है। समाजीकरण करने का मतलब बच्चे ग्रुप में आते हैं, सब लोग साथ में आते हैं, यूनिट होकर काम करते हैं। तो जब यूनिट होकर काम करेंगे, जब सहभागिता सहकारिता से काम होता है, उसी को समाजीकरण कहते हैं। समाजीकरण का मतलब ही हुआ साथ में, सबके साथ मिलजुल के काम करना। तो बच्चों में समाजीकरण का विकास होता है, इसको याद रखिएगा, समाजीकरण का विकास होता है। यह बाल केंद्रित विधि होती है, बच्चे चाइल्ड सेंटर है, वही फिर से बता रहे हैं, इस पर बच्चे खुद करके सीखते हैं, ठीक है। इस विधि में सक्रिय होते हैं, बच्चा क्रियाशील होता है, यह समूह में रहकर कार्य करता है, समूह में रखता है, तभी तो इसको सोशल डेवलपमेंट बोलते हैं ना।
साथ समूह में रहोगे उसी को सोशल बोलते हैं ना जी, ये एकदम सोशल आदमी नहीं है, सामाजिक आदमी नहीं है, असामाजिक है। असामाजिक का मतलब होता है जो अलग थलग रहता है समाज से, ग्रुप में नहीं रहता है, ठीक है। तो ये ग्रुप में रहने का पर बल देती है, इसलिए सामाजिक विधि है, याद रखिएगा। उसके बाद ये कैसी है, इसमें आत्मविश्वास पैदा होता है, जब वो खुद करता है, प्रोजेक्ट बनाता है तो उसमें कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है कि yes I will do it, okay. जैसे आप भी पढ़ेंगे या आपको याद हो जाएगा, थोड़ा सा आप कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, वैसी है जब करेंगे तो इन लोगों को कॉन्फिडेंस आएगा। तो याद रखिएगा प्रोजेक्ट विधि, किल प्रैक्टिस, और ये इसमें बच्चे खुद करते हैं, समाजीकरण पर बल देती है। और ये कैसी है, तो ये आपका विद्यार्थी जो है एक साथ रह के क्रियाशील करते हैं ना, क्रियाशील रहते हैं, एक साथ काम करते हैं। इसके अलावा देखिए एक और विधि है, प्रयोगशाला विधि, वो भी थोड़ा थोड़ा उसी जैसी है बट थोड़ा सा अंतर है। इस विधि में शिक्षक दिशा निर्देश देता है, स्वयं प्रयोग करने के लिए सीखने का अवसर देता है। इसमें टीचर रहेगा, बताएगा कि आपको ऐसे करना है, जैसे आप लेबोरेटरी लेबोरेटरी वगैरह में गए होंगे तो उसमें बताता है कैसे कैसे काम करना है, एक बार बता दिए, उसके बाद खुद से करते हैं। उसके बाद देखिए इस विधि में विज्ञान और गृह विज्ञान जैसे विषयों को प्रभावशाली विधि है। आप विज्ञान विषय में जो विज्ञान लिए होंगे, अगर नहीं भी लिए होंगे तो टेंथ वगैरह में प्रैक्टिकल किए होंगे, तो पहले टीचर जाते हैं, बताते हैं कि ऐसे ऐसे हमारे प्रकाश का जो भी वो है आपका एक एक आप क्या डालते होंगे टेंथ क्लास में, वो सब प्रिज्म लगाते होंगे या फिर वो कीला गाड़ते होंगे, वो वाला जो प्रयोग प्रयोग करते हैं उसमें टीचर बताते हैं। तो टीचर जब बताते हैं उसके बाद आप खुद प्रयोग करते हैं। तो विज्ञान में और गृह विज्ञान में बहुत उपयोगी है। कौन सी विधि है? प्रयोगशाला विधि है। ओके, उसके इस विधि में विद्यार्थी स्वयं प्रयोग करते हैं, निरीक्षण करते हैं तथा निष्कर्ष निकालते हैं। उस निष्कर्ष को फिर गुरु जी को दिखाने जाते हैं, देखिए सही है कि नहीं। कई लोग बच्चे लोग छाप लेते हैं, हाँ ये आ गया मेरा प्रैक्टिकल नंबर मिल जाए, वही वाला विधि। तो ऐसे नहीं करना है, छापना नहीं है, समझाना है कि कैसे आया। इसमें खुद प्रयोग करेंगे, निरीक्षण निरीक्षण निकालेंगे, निरीक्षण करेंगे और निष्कर्ष भी निकालते हैं, और निष्कर्ष का जो परीक्षण है वो गुरु जी लोग फिर करते हैं। ओके, कौशलों का विकास होता है, क्रियाशीलता रहती है, एक्टिव रहेगा। जिसमें भी ना बच्चे क्या करेंगे, खुद प्रयोग करेंगे, वो एक्टिव रहेंगे ही। तो याद रखिएगा क्रियाशील है, क्रियाशील रहेगा, उसमें भी था, इसमें भी है। उसके बाद देखिए व्यक्तिगत गुणों का विकास होता है, क्योंकि प्रयोग जो है वो खुद करता है तो उसको क्या होगा, व्यक्तिगत गुण उसमें आते हैं कि हाँ मैं कर सकता हूँ। तो ये आपके प्रयोगशाला विधि, इसको थोड़ा याद रखेंगे। उसके बाद देखिए उसके विचार विमर्श विधियाँ। विचार विमर्श मतलब तर्क वितर्क, ठीक है, पार्टिसिपेट करते हैं ना, ठीक है, डिबेट वगैरह में, तो वो वो भी एक विधि है पढ़ाने की। जैसे मान लीजिए किसी आपने कोई कहानी पढ़ाई और बच्चे ने किसी दिन कोई और पढ़ाई, तो दोनों को आप डिबेट करवा दीजिए या फिर किसी मुद्दे पर डिबेट करवा दीजिए और आप क्या करें, जज बन जाइए। तो डिबेट होते रहता है, डिबेट जो है तर्क आपका विचार विमर्श करके आपको कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए विचार विमर्श करेंगे, इस विधि शैक्षिक समूह का कार्य करते हैं। देखिए शैक्षिक लोग समूह में रहते हैं, ठीक है, समूह में एक पार्टी इधर, एक पार्टी आपका अपोजिट में, एक पक्ष में, एक पक्ष और विपक्ष में बोलते हैं। उसमें देखिए इसमें छात्र जो है सहयोग पूर्वक काम करते हैं, एक दूसरे की समस्या पर विचार करते हैं, ठीक है, एक पॉजिटिव बोलेगा, एक निगेटिव बोलेगा, ठीक है। इसमें विचार गोष्ठी होती है, ग्रुप बनता है, उसमें क्या रहता है, कार्य कार्य होता है, पैनल होता है और परिचर्चा होती है, ठीक है। क्या क्या होता है देखिए, पहले विचार होगा, विचार गोष्ठी, फिर साथ में क्या होगा तो फिर कार्य होगा, कार्य गोष्ठी, उसके बाद क्या होगा, पैनल बनेगा और लास्ट में क्या होगी, परिचर्चा होगी। तो परिचर्चा होगी, सब लोग समूह बना के काम करते हैं, यही है आपका कौन सी विधि, विचार विमर्श विधि, ठीक है। बहुत बहुत काम आती है, कई बार आप लोगों ने प्रतियोगिताओं में भाग लिया होगा, ये विधि सिखाने की बहुत अच्छी विधि मानी जाती है, ठीक है।
साथ साथ देखिए भ्रमण विधियां, भ्रमण विधि देखिए शैक्षणिक भ्रमण आप लोगों ने सुना होगा, आपके स्कूल में भी कभी ले गए होंगे, नहीं ले गए हो तो आपका दुर्भाग्य है। कोरोना वाले जो है वो तो घर में पड़े हैं, तो वो जो है उस समय क्या है, उस समय कोई नहीं गए, मगर शैक्षणिक भ्रमण जो है सिखाने की बहुत अच्छी विधि है। इसमें बच्चा देख कर सीखता है, जी कर सीखता है, देख कर मतलब स्पष्ट रूप से उसको देखता है और सीखता है, ये बहुत अच्छी विधि है, ठीक है। प्रत्यक्ष विधि भी बोल दो आपका भ्रमण विधि। यह विधि व्यवहारिक ज्ञान पर प्रदान करने के सिद्धांत पर आधारित है, यानी डायरेक्ट उसको दिखा दो, ठीक है, पढ़ाओ नहीं, दिखा दो, ठीक है। तो दिखा दो तो प्रत्यक्ष याद रखिएगा, व्यवहारिक ज्ञान यह प्राकृतिक अथवा सांस्कृतिक पर्यावरण का अध्ययन करने में सहायक है। यानी मान लीजिए आपको इन्वायरमेंट का स्टडी करवाना, नेशनल पार्क ले गए, ठीक है, या फिर कोई जू ले गए, तो आप स्पष्ट रूप से दिखा सकते हो तो पर्यावरण कैसे बचाना है या पर्यावरण का सीख देना है तो कैसे देखना है, बच्चे कैसे सीखेंगे। और याद रखिएगा प्रकृति से इसको कैसे जोड़ना है, तो अधिकांश देखिएगा जब शैक्षणिक भ्रमण ले जाते हैं तो नेचुरल प्लेसेस में ही ले जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ये हमका भ्रमण विधि है, भ्रमण विधि यानी घुमा घुमा के शैक्षणिक शैक्षणिक भ्रमण बोलते हैं उसको, ठीक। उसके बाद देखिए तो प्रत्यक्ष विधियां देखिए, डायरेक्ट मेथड क्या होता है, प्रत्यक्ष सीधा सीधा सिखा देंगे, है ना, प्रत्यक्ष विधि। यह विधि ये बिना व्याकरण का ज्ञान कराए भाषा सिखाने पर बल देती है, यानी बच्चों को व्याकरण नहीं सिखाएंगे। अब सुनिएगा कैसे, स्कूल में गया बच्चा, अब बच्चा का मदर टंग है छत्तीसगढ़ी, ठीक है, और आप बोल रहे हैं हिंदी, तो बच्चा थोड़ा दिक्कत करेगा। मदर टंग में आपने बोला और साथ साथ आपने थोड़ा सा हिंदी भी यूज करना चालू किया, यानी दोनों में आपने क्या किया, सहज सहजता लाने की प्रयास किया, मगर उसको हिंदी का भी ग्रामर नहीं आता है, ठीक है। और धीरे धीरे आपने क्या किया, बोल बोल कर बोल बोल कर क्या किया, आपने हिंदी इसको सिखा दिया, प्रत्यक्ष विधि। इसमें आपने व्याकरण का ज्ञान ज्ञान नहीं दिया है और धीरे धीरे क्या होगा, बच्चा क्या हो गया, हिंदी सीखने लगा। तो मदर टंग के साथ साथ हिंदी भी सीखने लगा, या फिर और भी कोई लैंग्वेज आप सिखाना चाहते हैं, तो ये जो विधि है आपका व्याकरण के ज्ञान कराने के बिना, ठीक है, करा व्याकरण का ज्ञान कराए कराए बिना भाषा सिखाने पर बल देती है। यह मातृभाषा को बिना माध्यम बनाए अन्य भाषा सिखाती है। देखिए बोले ना, मातृभाषा जो है, अब मातृभाषा मान लीजिए बात ही नहीं कर रहे तो नहीं बनेगा, थोड़ा सा उसको टच देते हुए, मान लीजिए समझ नहीं आया तो टच दे दिए, उसके बाद अपनी अपनी भाषा सिखाने लगे। तो इंग्लिश की क्लास हो गई, हिंदी की क्लास हो गई, उसमें मातृभाषा थोड़ी सी साइड करके या फिर थोड़ा सा कम करके उस भाषा पर जोर दिया जाता है, बिना व्याकरण सिखाए बोलचाल में ही सिखा देंगे। तो याद रखिएगा ये आपके कैसी भी विधि है, प्रत्यक्ष विधि। वार्तालाप के माध्यम से सीखता है, मैंने बोला ना, उसमें बातचीत के माध्यम से जो भाषा होती है सबसे ज़्यादा जो है बातचीत यानी वातावरण से बच्चा सीखता है, ओके। तो वातावरण से बच्चा सीखता है, तो वाता प्रत्यक्ष विधि किसमें काम आएगी, वाता वार्तालाप के माध्यम से सीखने में काम आती है। उसके बाद देखिए इस विधि का श्रव्य और दृश्य सामग्री से सिखाया जाता है। दिखा दिए, मूवी देख लिए या फिर बात कर लिए, सुना दिए, तो सुनने से देखने से भी तो सीखते हैं ना, वही तो विधि है। तो ये आप याद रखिए भाषा सीखने पे काम आती है। प्राथमिक कक्षाओं में प्रत्यक्ष विधि सबसे उपयोगी होती है। प्राथमिक जो प्राइमरी लेवल्स होते हैं उसमें जो टीचर है, जो मास्टर जी, गुरु जी हैं, वो सीधा सीधा बोल कर, सुना कर, कुछ गोष्ठी करके, कुछ चित्र दिखाकर, कुछ आपका कहानी सुनाकर या फिर कुछ चीज़ें सुना सुनाकर, ये सब करके प्रत्यक्ष विधि से माध्यम से भाषा सिखा सकते हैं, ओके। उसके बाद देखिए एक और विश्लेषण विधि। विश्लेषण और संश्लेषण देखिए एक ही जैसा है मगर थोड़ा सा अंतर होता है। विश्लेषण विधि यानी एनालिसिस मेथड, ये क्या होती है, इसके जनक हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रांग है। विश्लेषण विधि के भी है और संश्लेषण विधि के भी है।
संश्लेषण विधि के भी आपका जनक कौन है? हेनरी एडवर्ड आर्मस्ट्रांग भी है ना, ठीक है। इस विधि में रेखा गणित के लिए उपयोगी है जो विधि है, ये जो हमारा जो रेखा गणित होता है ना उसके लिए उपयोगी है और भी उपयोगी है। यह समस्याओं को छोटे छोटे हिस्सों में बांटकर अध्ययन व समीक्षा करना सिखाती है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक समस्या इतनी बड़ी, ठीक है, तो आपने क्या किया, पहले इसको तोड़ दिया, इसको तोड़ दिया, इसको तोड़ दिया, ठीक, तो ये तोड़कर आपने सॉल्व कर दिया, ये कर लिया, ये कर लिया, ये कर लिया, समस्याओं को अलग अलग बांट दिए, तोड़ दिए और सीख रहे हैं, ठीक है। देखिए जैसे होता है गणित का बहुत बड़ा प्रश्न आ गया तो उसको छोटे छोटे हिस्से में तोड़ देते हैं, ब्रैकेट तोड़ते हैं, ब्रैकेट तोड़ते तो समस्याओं को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़कर सिखाया जाता है। ज्यामिति की समस्याओं को हल करने के बहुत उपयोगी है, ठीक है। कमजोर छात्रों के लिए भी बहुत उपयोगी विधि है, ये याद रखिएगा। विश्लेषण विधि, विश्लेषण विधि में समस्याओं को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटकर सिखाते हैं। जस्ट इसका उल्टा अगर मैं बात करूँ, विश्लेषण का उल्टा क्या है, संश्लेषण। तो विश्लेषण के देखिए इसमें क्या होगा, इसमें समस्याओं को जोड़ते हुए सिखाएंगे, ठीक है। आगे इसको देखते हैं, चर्चा करते हैं। देखिए संश्लेषण विधि क्या होगा, सिंथेसिस मेथड क्या होगा, इसका भी जनक आर्मस्ट्रांग ही बताए। इस समस्याओं को छोटे छोटे हिस्सों में जोड़ते हुए, समस्याओं का कार्य करें, ये समस्या है आपके सामने, ये समस्या है, ये है, ये है, इसको जोड़ते हुए सिखाएंगे। तो जोड़ते हुए सिखाएंगे, इसको क्या बोलेंगे आपका, क्या इसको बोलेंगे, संश्लेषण विधि। देखिए कभी कभी आप लोगों ने देखा हो बच्चे को खिलौने, एक ट्रेन बनी होती है बॉक्सेस की, बच्चा क्या करता है, सबको अलग करता है, ठीक है, अलग किया और फिर उस बच्चे को फिर, वो बच्चा फिर उसको सबको जोड़ता है। तो वो क्या सीख रहा है एक्चुअली में, वो संश्लेषण और विश्लेषण विधि को सीख रहा है, ठीक है। विश्लेषण विधि में क्या कर रहा है, वो छोटे छोटे टुकड़ों में पहले क्या कर रहा है, ट्रेन को तोड़ रहा है और उसके बाद फिर जोड़ रहा है, ठीक है, वो क्या होगा, संश्लेषण विधि। तो इस तरह से भी बच्चों को सिखाया जाता है, ठीक है। विश्लेषण देखो इसमें एक ना प्रोफेसर यंग क्या बोलते हैं, संश्लेषण विधि में ना घास तिनके से निकलता है और परंतु जो है ना विश्लेषण विधि में ना स्वयं तिनका घास से बाहर निकल जाता है। तो ये थोड़ा सा उनका कथन है, बट आप याद रखिएगा, पहले छोटे छोटे टुकड़ों में बांटिए, बांटे और उसके बाद फिर उसको मिला दिए। यही तो है आपका, आपका देखिए आपका इसको बता दिए हमें विधि जो है, देखो अच्छा ह्यूरिस्टिक विधि जो है इसको, अच्छा थोड़ा सा इसको देख लीजिए, ह्यूरिस्टिक विधि जो है ये भी आर्मस्ट्रांग ने दिया था, ठीक है। बच्चा इसमें खुद खोजता है, सीखता है, क्या करता है, जोड़ेगा ना जी, तो सोच देखो ना कहाँ पर है वो उसका टुकड़ा है, ले आओ इसको जोड़ो। कभी बचपन में देखना ना बच्चे लोग को आपके घर में होंगे तो ये छोटे छोटे टुकड़े जो जोड़ते हैं सबको मिलाते रहता है वो, तो वही जो विधि बता रहे हैं ना वही कौन सी विधि है, संश्लेषण विधि है, ठीक है। आपके समय में पता नहीं ये होगा कि नहीं, बट अभी के बच्चे बहुत सारे खेलते हैं, जोड़ते हैं, तोड़ते हैं, रेलगाड़ी तोड़ते हैं, कभी बॉक्स तोड़ते हैं और उसके बाद उसको जोड़ते भी रहते हैं। तो ये वाला संश्लेषण और विश्लेषण विधि है, ठीक। इसके बाद देखिए तो अनुकरण विधि, आप अनुकरण से समझ रहे हैं क्या करें, दोहरा कर सिखाना है, रटवाना है, जैसे क्लास में अनुकरण बार बार दोहराया जाता है। तो अनुकरण विधि देखिए, शिक्षक के उच्चारण करने पर बच्चा अनुकरण करता है, बुलवाते हैं, बोलो बेटा A for apple, B for ball, तो ये वाला जो है वो वाला है, ठीक है। व्याख्यान विधि, लेक्चर मेथड भी बोलते हैं, प्राचीन विधि है सबसे, बच्चों इसमें बच्चे निष्क्रिय रहते हैं भाई, ठीक है। और शिक्षा सक्रिय होता है, शिक्षक केंद्रित रहता है, शिक्षक जो बोलेगा बच्चे उसको दोहरा देंगे, बच्चे इसमें ज़्यादा नहीं अनुकरण करते रहते हैं बस, ज़्यादा कुछ ऐसा सीखते नहीं है, बस शिक्षक क्या करते हैं, अनुकरण करते हैं। तो शिक्षक इसमें एक्टिव रहता है, शिक्षक अगर बोलेगा तो बोलेंगे, नहीं बोलेगा तो नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो यह शिक्षक केंद्रित विधि है, याद रखिएगा। अनुकरण विधि एक सही विधि, उतनी सही नहीं है बट ठीक ठाक है, कभी कभी काम आती है, ओके, कुछ चीज़ें याद करने के लिए अनुकरण विधि काम आती है, बट ये ज़्यादा, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ अगर शिक्षक केंद्रित है तो वो ज़्यादा उपयोगी नहीं है, एक बात मान के चलिएगा। कोई जैसे हमारा जो शिक्षा, शिक्षा में जो अच्छे विचारधारा जो लाना चाहते हैं वो बोलते हैं कि जो शिक्षा है वो जो शिक्षण विधियां हैं वो बच्चा, बच्चे से केंद्रित होना चाहिए, चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए, ना कि शिक्षक केंद्रित, ठीक है। तो शिक्षक जो है अपना पाला छुड़ाने के लिए उनको रटवा देते हैं, ठीक है, बार बार रिपीट करवा देते हैं, वो सही नहीं है, ठीक है। तो शिक्षक केंद्रित विधियाँ ज़्यादा अच्छी मानी नहीं जाती, मगर विधियाँ हैं कभी कभी ये काम आ जाती हैं, ठीक है, अनुकरण विधि। उसका देखिए मारिया मोंटेसरी, एक तो ये रूसी, रूस की थी मारिया मोंटेसरी। अभी जो मांटेसरी जो क्लास है अभी भी चलती है, कई स्कूलों, कई स्कूल को मांटेसरी बोलते हैं। ये ये मारिया मांटे इन्हीं के नाम पर स्कूल का नाम पड़ा, आज भी हमारे है भारत में है। क्या होता है तो ये देखिए मारिया कहाँ की थी, इटली की एक शिक्षिका थी। ये ना छः वर्ष तक के बच्चों पर इन्होंने अध्ययन किया और रूस में प्रथम आपका मंदबुद्धि बच्चों पर प्रयोग किया और जो कि सफल रहा। मंद मांटेसरी विधि में क्या करते हैं, आपका खिलौनों के साथ, ठीक है, उसके साथ साथ जो बच्चों के जो वातावरण है उसमें व्यवहारिक जीवन के साथ साथ उनको सिखाया जाता है। मंद बुद्धि पर इनका प्रयोग बहुत सफल रहा, रूस में किया था। कहाँ की है तो इटली की है, इतना याद रखिएगा। कब से चालू होता है तो छः वर्ष तक के बच्चों पर इन्होंने अध्ययन किया था, यानी प्राइमरी स्कूल जो है वहाँ पर ये मांटेसरी स्कूल आज भी आप देखेंगे इन्हीं के नाम पे है, ठीक है। तो याद रखिएगा मारिया मांटेसरी विधि के नाम से जाना जाता है। इतना ही पूछता है कि मांटेसरी इटली के है, कितने वर्ष पे, तो छः वर्ष तक के बच्चों पर इन्होंने अध्ययन किया, ठीक। उसके अलावा देखिए तो एक और डाल्टन विधि, देखिए डाल्टन इस विधि का अध्यापन द्वारा कुछ निर्धारित कार्य असेसमेंट जो दिया, जैसे मैंने आपको बताया ना प्रयोगशाला वगैरह या प्रोजेक्ट बता दिया, वैसे ही कुछ कुछ है जिसमें विद्यार्थी को दिए गए समय पे करना होता है, ठीक है। असाइनमेंट वगैरह मिलता होगा कॉलेज में तो देखो ही होगा असाइनमेंट मिलता है, वही वाला डाल्टन विधि है, ठीक है, ठीक। तो याद रखिएगा ये आपका असाइनमेंट विधि या डाल्टन विधि या फिर आप बोल दो प्रोजेक्ट विधि टाइप से है, जो छोटे में छोटे बच्चे प्रोजेक्ट करते हैं इसमें असाइनमेंट लेते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए भाषा संसर्ग विधि, लैंग्वेज आपका इनकॉर्पोरेशन मेथड, यह यह एक व्याकरण शिक्षण विधि है। इस विधि में रचनाओं के माध्यम से रचनाओं का ज्ञान किया जाता है, ठीक है। प्राथमिक कक्षाओं में काम आता है और अच्छे लेखन पुस्तक के व्याकरण का ज्ञान कराने के लिए उपयोगी है। बस थोड़ा सा याद रखिएगा, भाषा संसर्ग बोल रहा है यानी भाषा का ज्ञान करवाएगा। भाषा का ज्ञान कैसे कराएगा, तो उसी भाषा में रचना करके उसी भाषा को सिखाते हैं। तो भाषा संसर्ग नाम से ही आप जान जाओगे भाषा संसर्ग में क्या होगा, तो व्याकरण शिक्षण, व्याकरण की शिक्षा दी जाएगी, रचना करवाई जाएगी और उसी भाषा में आपको ज्ञान दिया जाएगा। तो याद रखिएगा भाषा संसर्ग विधि नाम से भी आपको पकड़ा जाएगा, ठीक। ये हमारी टोटल जो है शिक्षण विधियां हैं, इतना आपको थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है। और देखिए हमने क्या देखा, हमने देखा बच्चों का संज्ञानात्मक या मानसिक विकास कैसे होता है, ठीक। उसके अलावा हमने शिक्षण विधियां देखी। आज की क्लास में हमारा जो बाल्यावस्था का जो टॉपिक है यहाँ पर समाप्त होता है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।